बीजेपी की पांचवीं सूची जारी। Teonthar से सिद्धार्थ, मनगवां से नरेंद्र प्रजापति, गुड़ से नागेंद्र और सिमरिया से केपी त्रिपाठी बने उम्मीदवार।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
MP में विधानसभा चुनाव 2023 की भाजपा ने 21 अक्टूबर की शाम को पांचवीं सूची जारी कर दी है। लिस्ट में रीवा जिले के Teonthar से Siddharth Tiwari राज और मनगवां से नरेंद्र प्रजापति को उम्मीदवार बनाया गया है। ये दोनों चेहरे भाजपा के लिए नए हैं। Siddharth Tiwari राज 5 दिन पहले कांग्रेस छोड़कर भाजपा में आए थे। वे पूर्व विधानसभा अध्यक्ष श्रीनिवास तिवारी के पोते हैं, जबकि नरेंद्र प्रजापति संघ की पसंद है। इनके टिकट ने सबको चौंका दिया है। वहीं गुढ़ विधानसभा से नागेंद्र सिंह और सिमरिया विधानसभा से केपी त्रिपाठी को रिपीट किया गया है। नागेंद्र सिंह 4 बार के विधायक हैं। वो पहली बार 1985 में कांग्रेस पार्टी से विधायक बने। इसके बाद 2003 और 2008 में भाजपा से विधायक बने। चौथी बार 2018 में जीत का चौका लगाया है, जबकि केपी त्रिपाठी 2015 में रीवा जनपद पंचायत से अध्यक्ष रहे। 2018 में पहली बार विधायक बने। इसके बाद जनपद से इस्तीफा दे दिया। अब पार्टी ने दोबारा भरोसा किया है। 9 अक्टूबर को 4 सीटें हो गई थीं घोषित। रीवा व मऊगंज जिले से 4 उम्मीदवारों का नाम पहले ही 9 अक्टूबर को घोषित हो गया था। रीवा शहरी सीट से पीएचई एवं जनसंपर्क मंत्री राजेंद्र शुक्ल, देव तालाब क्षेत्र से विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम, मऊगंज विधानसभा से प्रदीप पटेल और सिरमौर विधानसभा से दिव्यराज सिंह को रिपीट किया है। 4 सीट होल्ड थी, जिनको शनिवार को भाजपा ने घोषित कर दिया है। रीवा व मऊगंज जिले से घोषित उम्मीदवार: रीवा विधानसभा से राजेंद्र शुक्ल, देव तालाब विधानसभा से गिरीश गौतम, मऊगंज विधानसभा से प्रदीप पटेल, सिरमौर विधानसभा से दिव्यराज सिंह, गुढ़ विधानसभा से नागेंद्र सिंह, सिमरिया विधानसभा से केपी त्रिपाठी, Teonthar विधानसभा से Siddharth Tiwari राज, मनगवां विधानसभा से नरेंद्र प्रजापति।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।